जैसे जैसे तापमान बढ़ रहा है, 36 गड़ में भी राजनीतिक महौल बढ़ रहा है, लेकिन इस बार तो कई नेताओं पर भी F.I.R. हो गई है, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ हैं, 36 गड़ के उपमुक के मंतरी अरुन साओ जी, कॉंग्रेस कह रहे हैं कि बीजेपी डर गई है, इसलिए बार बार अपने नेताओं पर F.I.R. करवा रहे हैं आप कॉंग्रेस के नेताओं। और घबराहट में वो ऐसे काम कर रहे हैं, कानून को अपने हाथ में ले रहे हैं और जब कानून को अपने हाथ में लेंगे तो निश्ची दुरूप से प्रशासन अपनी कारवाही करेगा, कानूनी कारवाही होगी, तो कांग्रेस डरी हुई है, घबराई हुई है, भारति ये जनता पारिटी तो आज जिस प्रकार से पिछले दस सालों में नरेंद्र मोदी जी ने जो आम लोगों के जीवन को सुलभ बनाया है आम लोगों के जीवन में परिवर्तन लाया है आम लोग ही चाहते हैं कि नरेंद्र मोदी जी तीसरी बार जेश के प्रधान मंतरी बने औ और आम लोग ही आगे बढ़कर नरेंद्र मोदी जी के लिए काम कर रहे हैं। ये बताईए कि आप राहूल गांधी चतिसगर में कैम्पेंड कर रहे हैं लगातार। आपको लगता है कि आपकी इन बातों से कांग्रेस मजबूर होगी क्या कि या फिर और ज़्यादा मजबूत होगी। चतिरगर की जनता को धोखा देने का काम किया। इसलिए राहूल गांधी के आने का कोई लाभ कांग्रेस पार्टी को होने वाला नहीं है। चोकि शत्तिरगड की जनता जानती है कि ये ठगने वाले लोग हैं, धोखा देने वाले लोग हैं, फिर जूठे वादों का पिटारा लेकर आएंगे और दूसरी बात तो ये है कि आज शत्तिरगड की लोग भी जान रहे हैं, कांगरेस पार्टी भी जान रही है कि केंदर की स मिलेगा मिशन इलेवन ग्यारा की ग्यारा लोग सबस सीटे भारती जन्ता पार्टी जीतने की तैयारी से काम कर रही है इस तरह के शब्दावली का उपयोग किया कि प्रदान मंत्री का सर फोर दो या फिर इस तरह के आरोप लगाए कि तीर धनुष से आक्रमण करो इस तरह की शब्दावली का राजनिती में उपयोग कैसे देखते हैं ये बहुत दुरभा गिजनक है सब्दों की मरियादा राजनिती में होनी चाहिए आप अपनी बात कहने जन्ता के बीच और आदर साचार सहीता होता है इसके लिए क्या बोलना क्या नहीं बोलना कितना बोलना कानून है देश का और राजनेता है आप राजनेता है इसलिए कि जुम्मेदारी अधीक है सब्दों की मर्यादा रखने की पर जिस प्रकार से कांग्रेस नेताओं के बोल निकले हैं ये कहीं न कहीं किसी साजिस के और इस पस्टूप से संकेत करते हैं लाठी से सीर फोड़ने वाला नेता चाहिए क्या बोलना चाहते हैं और कवासी चेंगे अधी भासा ये क्या बताता है कहीं ने कहीं ये कोई सड्य करने में माहिर है और हम सजग हैं और सजगैं और कांगरेस के नेताओं के बोल को छत्तिरगड की जंता देश की जंता खुबी देख रही है और इन्हें सबक निश्च दुरुप से देश और प्रदेश की जंता सिखाएगी बड़ा तोगा देखना की जंता कितना जवाब देती है कैसे जवाब देती है लेकिन वोटर की ताकत तो वोटर ही जानता है कैमरापरसन सूरज पांडे के साथ मनोग्या लोईवाल रायपूर चतिसगड़ एबीपी न्यूज